Hello my dear kids, very good morning to all, today I teach you chapter 13, okay students, यह आपकी हिंदी की शब्द ग्यान वाली पुस्तक है, इस में से हम chapter part 3 का अध्याई करेंगे, तीन अक्षर वाले शब्द, आप ध्यान से सुनिएगा, और ध्यान से देखिएगा, यहां हम तीन अक्षर वाले शब्द पढ़ने जा रहे हैं, आपको ये पिक्चर्स दिख रही है यहां कुछ शब्द लिखे हैं और पिक्चर्स बनी हुई है चित्र बने हैं देखिए ज़रा ये कलश है तो यहां शब्दों को जोड़के तीन शब्दों को जोड़के सौरी तीन वर्णों को जोड़के शब्द बनाया है देखिए यहां कलश कलश क्या बना यहां कलश मगर मगर यहां मगर का पिक्चर दिया हुए है इसलिए यहां तीन अक्षर को जोड़के शब्द बना है मगर क्या बना यह नमक नमक क्या बना यह शब्द बना इसने कमल यहां देखिए कमल का चित्र बना है ध्यान से देखिए न ये न न नयन क्या शब्द बना नयन यह देखिए आख आख चित्र बना है इसे हम नयन भी कहते हैं क्या कहते हैं इसे नयन भी कहते हैं नैतर भी कहते हैं ठीक है यह सब आख की ही प्रयाईवची होते हैं, आख के समानार्थी शब्द होते हैं, इसे हम नयन भी कहते हैं, आख भी कहते हैं, और नेत्र भी कहते हैं, आगे देखिए, शहद, शहद, क्या शब्द बना? शहद, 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 यहाँ शहद का चितर बनावा है, देखिए, तो तीन अक्षर मिलक क्या बने शहद इस तरह से आप जोड के पढ़ेंगे शहद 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 ओके नेक्ष देखिए रह शह कर इसे हम शह पढ़ते हैं रख्षक कैसे पढ़ेंगे हम से रख्षक रख्षक देखिए यह सैनिक है यहां सैनिक कोई हम रख्षक केते हैं जो रख्षा करनी वाला होता है उसे हम रख्षक केते हैं यह सैनिक है यह रख्षा करता है इसलिए इसे रख्षक का आगया है तो तीन अक्षर वाला शब्द रक्षक क्या आप शब्द बना रक्षक आगे देखिए ज्यान से सुनिएगा बच्चों मटर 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 यह बिना मात्रा की शब्द है इसे तो आप इन्हें हम आसानी से पढ़ सकते हैं तीन शब्दों को जोड़के क्या बना मटर मटर इस तरह से आप अभ्यास करिएगा महल क्या बच्चों फिर से अभ्यास करेंगे हम देखिए क, ल, श, कलश, मेरे साथ में बोलिये कलश, म, ग, र, मगर, न, म, क, नमक, क, म, ल, कमल, इस तरह से आप अभ्यास करिएगा ना, य, न, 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 यन, श, ह, ध, श, ह, ध, श, हध, र, श, क, र, श, क, र, श, क, र, क्ष, क, र, क्ष, क्या पड़िंगे हम इसे? रक्षक मटर मटर बोलिएगा बच्चों मटर महल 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 इस तरह से आपको तीन अक्षर जोड़ के शब्द तीन अक्षर वाले शब्द पढ़ना है इसका अभ्यास करना है ध्यान से इन चित्रों को देखना है और इन चित्रों के साथ में अक्षर जोड़ के इनको धीरे धीरे पढ़कर अभ्यास करना है अभ्यास करेंगे जैसे आप दो शब्दों वाले वर्ड अक्षर पढ़ चुके हैं शब्द पढ़ चुके हैं अब आपको तीन अक्षर वाले जोड के शब्द पढ़ना है ठीक है my dear students ओके यहां कुछ और शब्द दिये वे है तीन अक्षर वाले इन्हें भी हम पढ़ लेते हैं देखिए बटन बटन यहां बटन का चित्र बनावा है तो क्या हुआ बटन कैसे पढ़ेंगे हम बटन यह देखिए हवन का चित्र बना है इसे हम पढ़ेंगे हवन हवन क्या बना हवन यह तीन अक्षर से मिलके बना है हवन गर म समस्ते ना यहां आप यह देखिए चित्र बना है यह धूआ उट रहे है यह चाय क्या है इसलिए यहां तीन अक्षर को जोड़के क्या बना है गरम गरम मेरे साथ अब्यास करिएगा बच्चों खरल भवन भवन भगत भगत और शब्द देखिएगा इन्हें भी हम द्यान से पढ़ लेते हैं यह भी तीन अक्षर के हैं यह अमन क्या बना इससे अमन गगन रमन सहन और देखिए यहां कुछ शब्द और अटक अटक लटक चटक चटक पहन पहन चरम नरम नरम शरम बहन बहन खपत जपत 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 बना चपत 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 चहल चहल देखिएगा यह तीन अक्षर वाले शब्द है जिने हम हमने रीड किया है आप लोग भी इनको ध्यान से देखिएगा और पढ़ने का अभ्यास करिएगा Okay students, bye bye, have a nice day.